साथियों, मनुस्मृति भारत में लागू है। कौन कह रहा है संविधान चल रहा है? साथियों, दलितों को पानी भरने से अगर मारा जा रहा हो तो हम संविधान नहीं, मनुस्मृति का राज ही कहेंगे है। वही सबसे बड़ी खबर आज झारखंड में बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ने जा रही है और अपने प्रत्याशियों का नॉमिनेशन भी कर दिया है। ये सबसे बड़ी खबर है। बीजेपी के ऊपर बड़ा इल्ज़ाम कांग्रेस पार्टी के एक नेता हैं जिन्होंने लगाया है। उन्होंने कहा कि अगर मुझे कुछ हो जाता है तो इसका जो पूरा श्रेय है वो बीजेपी को जाएगा। वहीं पर आरजेडी और बसपा को लेकर के एक बड़ी खबर है जो आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तमाम बड़ी खबर है जिस पर बातचीत करेंगे। मैनपुरी को लेकर के एक खबर है जो बहुजन समाज पार्टी द्वारा जारी किया गया है। तमाम बड़ी खबर है जिस पर बातचीत करेंगे। और नरेंद्र मोदी जी का एक और झूठ जो वायरल हो रहा है उस पर भी बातचीत करेंगे। चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं और आखिरकार यूपी में कानून का क्या राज है उस पर बातचीत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप सभी का एक बार फिर से मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, यूपी हो या बिहार, बंगाल, कहीं पर भी हो, देश में ज़्यादातर बीजेपी की ही सरकार है। यूं कहें कि पूरा बीजेपी का ही भारत में कब्जा है। इसमें कानून व्यवस्था का क्या हाल है, आपको एक नज़र यूपी के पुलिस कांस्टेबल के ऊपर लेकर चलते हैं। यूपी में पुलिस कांस्टेबल महिला अपने घर लौट रही थी छुट्टी से करवा चौथ को मनाने के लिए, उसके साथ रास्ते में बलात्कार हो जाता है। आप कल्पना नहीं कर सकते, ये पुलिस महिला का ये हाल है, आम नागरिक का क्या हाल होता होगा इसकी हम परिकल्पना भी नहीं कर सकते हैं, सोच नहीं सकते हैं। आप सोचिए, उत्तर प्रदेश की बदहाल कानून व्यवस्था का इससे बड़ा उदाहरण और क्या भला हो सकता है। महिला सुरक्षा के नाम पर विफल है सरकार। जब पुलिस वाले ही सुरक्षित नहीं हैं तो आम जनता कैसे सुरक्षित होगी। योगी आदित्यनाथ जी से नहीं संभाल रही है उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था। सोचिए, कानून व्यवस्था का ये आलम है कि उत्तर प्रदेश के दलित पिछड़े आदिवासियों की पिटाई के साथ साथ अब पुलिस वालों के साथ भी बेरहमी व दुष्कर्म के मामले नज़र आ रहे हैं। ये सबसे बड़ी खबर है और इस पर हमें सोचना चाहिए कि आखिर देश में किस तरह से कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही है। सबसे बड़ी खबर की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक और झूठ सामने आया है, जहां उन्होंने 2014 के चुनाव में कहा था, मैं देश में 2 करोड़ प्रतिवर्ष नौकरी दूंगा। वहीं अब नरेंद्र मोदी का एक झूठ और सामने आया है। पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूं।
मैं देश के एक लाख ऐसे नौजवानों को राजनीति में लाऊँगा जिनके परिवार का राजनीति से कोई लेना देना नहीं है।
साथियों, ये वीडियो आप लोगों ने देखा, इन्होंने कहा कि मैं वाराणसी के तमाम युवाओं को और देश के भी तमाम युवाओं को, एक लाख युवाओं को भारतीय जनता पार्टी से जोड़कर, राजनीति से जोड़कर उनका भविष्य उज्जवल करूँगा और मैं उन परिवार वालों को जोड़ूँगा जिनका राजनीति से दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं है। नरेंद्र मोदी जी का यह बयान सुनकर तो ऐसा लगता है कि राजनीति की करवट ये बदलने जा रहे हैं, लेकिन आप कल्पना नहीं कर सकते कि दो करोड़ नौकरी, पंद्रह लाख रुपए और उसके बाद अब ये एक लाख युवाओं को राजनीति से जोड़ना कहीं ना कहीं अपने आप में एक बड़ी चाल है ये। मुझे नहीं लगता कि क्या नरेंद्र मोदी जी ऐसा काम करेंगे या नहीं, क्योंकि कई बार इन्होंने वादा किया और उसे ठुकरा दिया है। बड़ी खबर दोस्तों ये है कि यूपी का ही एक मामला और आया है, जहां यूपी में कानून व्यवस्था ध्वस्त हो पड़ी है। वहीं पर सबसे बड़ी खबर यूपी से आ रही है कि यूपी में कानून का राज नहीं, मनुस्मृति का राज चल रहा है। आपको बता दें कि यूपी के भदोही में मंदिर के पास हैंडपंप से पानी पीने पर दलित को सात लोगों ने कोर्ट के पीटा और कोर्ट के आदेश पर एफआईआर दर्ज तब जाके हुआ। दरअसल दलित समाज का एक व्यक्ति मंदिर वाले नल से पानी पी रहा था। आप कल्पना नहीं कर सकते उस व्यक्ति को इतना पीटा गया, सात लोगों ने मिलकर पीटा है और एफआईआर भी थाने की पुलिस नहीं किया। उसके बाद उस व्यक्ति ने कोर्ट से जाकर एफआईआर दर्ज कराई है। आप एक तरफ तो हिंदू कह रहे हैं और साथ में कह रहे हैं बटोगे तो कटोगे, वहीं दूसरी तरफ जब दलित हिंदू मंदिर के नल पर पानी पी लेता है, स्कूल के घड़े से मटके से पानी पी लेता है, तब उसकी पिटाई होती है और इतनी पिटाई होती है कि शायद उसकी जान भी चली जाए। तब आपका हिंदुत्ववादी चेहरा कहाँ चला जाता है। और खैर छोड़िए, हिंदुत्ववादी का मतलब नहीं, संविधान का मतलब होना चाहिए। संविधान का राज स्थापित करना आपको सर्वप्रथम होना चाहिए, लेकिन आप क्यों नहीं कर रहे हैं देश में संविधान का राज कायम। सबसे बड़ी खबर यह है कि मंदिर में दलितों को जाना भी मना है, तो फिर क्यों जा रहे हैं? खैर पानी के लिए तो कोई रोक नहीं सकता, तो सरकार इस पर जरूर संज्ञान ले इस मामले पर। वही सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, बहुजन समाज पार्टी को लेकर के सामने आई है। बहुजन समाज पार्टी की सबसे बड़ी खबर है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जी ने मैनपुरी जिले में पार्टी को मजबूत करने और करहल सीट पर बसपा प्रत्याशी को उपचुनाव जिताने के लिए बड़े भाई विजय कुमार आज़ाद जी को जिला प्रभारी नियुक्त किया है। यह निर्णय पार्टी के मजबूत और चुनावी रणनीति को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। इसे लिखते हैं मिस्टर ओमकार। साथियों, आपको बता दें कि भीम आर्मी भारत एकता मिशन के ये राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, संस्थापक हैं, अपने आप को बताते हैं। इनका नाम है एडवोकेट विजय कुमार आज़ाद। एडवोकेट विजय कुमार आज़ाद करहल सीट से पहले विधानसभा चुनाव लड़ना चाहते थे, पार्टी ने इन्हें टिकट नहीं दिया, लेकिन फिर भी ये पार्टी का दामन नहीं छोड़े। पार्टी ने इन्हें जवाब दे दिया कि मैं आपको टिकट नहीं दे सकती हूँ, और वहाँ से किसी एक और पुराने मिशनरी साथी को चुनाव में उतार दिया था, लेकिन फिर भी विजय कुमार आज़ाद पीछा पार्टी का नहीं छोड़ते हैं। इन्होंने कहा कि ठीक है, मुझे टिकट नहीं मिलेगा, लेकिन मेरे रग में बसपा भरी पड़ी है, भले ही आप मुझे टिकट ना दें, लेकिन मैं आपके साथ रहूंगा। आखिरकार मायावती जी ने इन्हें एक ऐसा पद दे दिया है कि ये खुद चाहें तो टिकट ले सकते हैं। सोचिए, आप कल्पना नहीं कर सकते, बहुजन समाज पार्टी ने इन्हें जिला प्रभारी पद पर नियुक्त किया गया है। ये बड़ा पद है, आप कल्पना नहीं कर सकते। खैर, आपको बता दें, बहुजन समाज पार्टी ने झारखंड में अपने प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है और इस लिस्ट में 24 लोगों का नाम है। 24 लोग चुनाव लड़ने जा रहे हैं बहुजन समाज पार्टी से, जो झारखंड में बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ने जा रही है विधानसभा का चुनाव, उसमें 24 लोगों के नाम हैं। ये आपके सामने लिस्ट शो हो रही है। वहीं सबसे बड़ी खबर की बात की जाए, भाजपा ब्राह्मणवाद की उपज है। भाजपा ऊंच नीच की भावना को स्थापित करने के लिए काम करती है, जिसका मैं विरोधी हूँ। ये लिखते हैं कांग्रेस नेता प्रशांत कनौजिया के द्वारा इस बयान पर आपकी क्या राय है। तो प्रशांत कनौजिया ने इसे लिखा, ये बड़ी खबर है। अब आपको बताते हैं कि आखिर आरजेडी और बसपा में दो ब्राह्मण सबसे मुख्य चेहरा जो हैं, उनको आखिर पार्टी क्यों नहीं निकाल रही है। इस पर राजनीतिक विशेषज्ञ व क्रांति कुमार जो बहुजन विशेषज्ञ हैं, वो लिखते हैं कि इस देश में दो ब्राह्मण हैं जो जातीय वर्चस्व और आरएसएस के जातिवादी एजेंडे के खिलाफ काम करते हैं। आरजेडी के सुपरस्टार प्रवक्ता मनोज झा और बहुजन समाज पार्टी के महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा। मनोज झा राज्यसभा में आरक्षण और जाति जनगणना के पक्ष में जब बोलते हैं तो स्वर्गलोक से भूचाल आ जाता है। सतीश चंद्र मिश्रा बीएसपी के सबसे बड़े अंगरक्षक और कानून सलाहकार हैं। मायावती जी को सतीश चंद्र मिश्रा ने आय से अधिक संपत्ति के झूठे मुकदमे से आरोप मुक्त कराया था। अगर मनोज झा और सतीश चंद्र मिश्रा जैसे नेता हर पार्टी में हों तो भारत में मनुवाद और जातिवाद खत्म हो जाएगा। तो क्रांति कुमार का लिखना है कि मनोज झा और सतीश चंद्र मिश्रा जैसे लोग यदि पार्टी में हैं तो पार्टी आसमान की ऊंचाइयों पर जाएगी और मनुवाद का नामो निशान मिट जाएगा, जातिवाद का नामो निशान मिट जाएगा। दो शब्द आप जरूर लिखिएगा इस वीडियो में। दोस्तों बस इतना ही। जय भीम, नमो बुद्धाय।